थोट अफ़ दे बाबा ने कहा है जो द्वारकावती की सीड़ी चड़ेगा उसे सुख की प्राप्ति होगी और उसके कश्टों का अंत हो जाएगा ओम साइराम टीम साइपुजा की और से मैं प्रीति आप सब भक्तों को शच्चत प्रेणाम करती हूँ और साइपुजा चैनल पर आप सब का स्वागत करती हूँ टीम साइपुजा आप सब के लिए लेकर आई है बाबा के परंभक्त आज हम जानेंगे बाबा के परंभक्त डॉक्टर पिल्ले जी के बारे में और जानेंगे कि उनके जीवन से हमें क्या सिक्षा मिलती है तो आईए शुरू करते हैं डॉक्टर पिल्ले बाबा के एक निष्ट भगत थे इसी कारण बाबा उन पर अधिक सने रखते थे और उन्हें सदा भाव कहकर ही पुकारा करते थे तथा हर समय उनसे वारतालाब करके परतियक विश्य में परामर्श भी लिया करते थे उनकी सदैव यही इच्छा रहती थी के वे बाबा के समीपी बने रहे एक बार डॉक्टर पिले को नासूर हो गया वेका का साहिब दिच्छित से बोले के मुझे आसेहनिय पीड़ा हो रही है और मैं अब इस जीवन से मृत्यू को अधिक श्रेश कर समझता हूँ मुझे ग्यात है के इसका मुख्य कारण मेरे पुरव जन्मों के कर्म ही है मैं अपने पिछले जन्म के कर्मों को अगले दस जन्मों में भोगने को तयार हूँ तब काका दिच्छित ने बाबा के पास जाकर उनकी प्राथना सुनाई साइन तो दिया के अव्तार ही हैं वे अपने भक्तों के कष्ट कैसे देख सकते थे उनकी प्राथना सुनकर उन्हें दिया आ गई और उन्होंने दिख्षित से कहा के पिले से जाकर कहो के घबराने की कोई अव्शक्ता नहीं है कर्मों का फल दस जन्मों में क्यों भुप्तना पड़ेगा? केवल दस दिनों में ही गत जन्मों के करम फल समापत हो जाएंगे मैं तो यहां तुमें धार्मिक और अध्यात्मिक कल्यान के देने ही आया हूँ प्राण प्यागने की इच्छा कद पीना करनी चाहिए जाओ, पीट पर लाद कर उन्हें यहां ले आओ, मैं सदा के लिए उनका कस्टों से छुटकारा कर दूँगा तब उसी स्थीती में पीले को वहां लाया गया बाबा ने अपनी धहनी और उनके सिराने पर अपनी गादी देकर सुख से लिटा कर कहा कि इसकी मुख्य आशदी तो यह है, कि पिछले जन्मों के करम फल को अवश्य ही भोग लेना चाहिए तांकि उनकी सदैब के लिए उनसे छुटकारा मिल जाए हमारे करम ही सुख दुख के कारण होते है इसलिए जैसी भी परिस्थिती आए उसी में संतोश करना चाहिए अल्ला ही सबको फल देने वाला है ऐसा विचार कर सवैव उनका ही स्मर्ण करो वे ही तुमारी चिंता को दूर करेंगे डॉक्टर पिले ने कहा के नाना साहिब ने मेरे पैर पर एक पट्टी भांदी है परंतु मुझे उससे कोई लाग नहीं पहुंचा नाना तो मूर्ख है बाबा ने कहा वे है पट्टी हटाओ नहीं तो मर जाओगे थोड़ी देर में ही एक कुवा आएगा और वे है अपनी चोंचिस में मारेगा तब तुम शिक्र ही अच्छे हो जाओगे जब यह वारतालाप हो ही रहा था कि उसी समय अब्दुल जो मस्ज़िद में जाडू लगाने का काम किया करता था और दियाबत्ती आग स्वच्च करता था वहां आया जब वह दियाबत्ती स्वच्ची कर रहा था तो अचानक ही उसका पैर डॉक्टर पिले के नसूर वाले पैर पर जा पड़ा पैर तो सुजा हुआ था ही और फिर अब्दुल के पैर से दबा तो उसमें से नसूर के साथ कीरे पहार निकल पड़े कस्ट असहन्य हो गया और डॉक्टर पिले उस्वर में चिला पड़े किंतु कुछ समय बाद वे शान्त होकर गीत गाने लगे फिर डॉक्टर पिले ने पूछा वह कोआ कब आएगा और चौच कब मारेगा बाबा ने कहा अरे क्या तुमने कोई को नहीं देखा अब वह नहीं आएगा अब्दुर जिसने तुम्हारा पैर तबाया वही तो कोआ था उसने चौच मार कर नसूर को हटा दिया वह अब फिर से क्यों आएगा अब जाकर वाड़े में विश्राम करो तुम शिग्री स्वस्त हो जाओगे उदी लगाने और पानी के साथ पीने से बीना किसी ओशधी या चकित्सा के वे दस दिनों में निरोग हो गए जैसा के बाबा ने उनसे कहा था ओम साइराम तो आज हमें डॉक्टर पिले जी के जीवन से क्या सिक्षा मिली हमें यह सिक्षा मिली के केवल हमें अपने हर सुक दुख में बाबा पर विश्वाश और शर्धा रखनी चाहिए बाबा अपने आप ही हमारे कस्टों को दूर करके हमें सुक और शांती प्रापत करवाएंगे ओम साइन राम साइन पुजा चैनल पर यूँ ही बने रहें कल हम लेकर आएंगे बाबा के एक और परमभपत के बारे में और जानेंगे कि उनके जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है अनंत कोटी भ्रहमांधनायक राजा दिराज योगी राज परम्रम शिरी सचिदानन्द सद्गुरू शिरी साइनात महराज की जै ओम साइराम जै साइराम